हाई फ्रेंड्स ये तोरण की नई डिजाइन है देखे ये तोरण की डिजाइन केसी बनाई है ये हम देखेंगे देखे इसमें जो बीच में ये डिजाइन है ये केसी बनानी है ये मैंने पार्ट वन में बताया है तो हम पार्ट वन में इसे जोइन करना सीख लेंगे देखे इस तरह से मैंने ये डिजाइन यहां तक बना कर रेडी कर ली है देखे यहाँ पर एक चेइन लेंगे और जो हमारे डिजाइन तयार है वहाँ पर हमने जो तीन चेइन लिया था वहाँ पर इस तरह से जोईन करेंगे और एक चेइन डालेंगे देखे इस तरह से अब उसी के अंदर हम देखे इस तरह से साथ डबल क्रोशेट डालेंगे देखे इस तरह से जहाँ पर हमने 10 चेन लिये थे वहाँ पर यहाँ साथ डबल क्रोशेट डालेंगे देखे इस तरह से हम साथ डबल क्रोशेट डालने के बार जहाँ पर हमने तीन चेन लिएते वहाँ पर सिंगल क्रोशेट डालेंगे और देखे नेक्स्ट जहाँ हमने पाच चेन डालेते हैं उसके उपर हम क्या करेंगे अब पाच डबल क्रोशेट डालेंगे देखे इस तरह से देखे इस तरह से पाच डबल क्रूशेट डालेंगे और जो हमारी डिजाइन तायार है वहाँ पर हमने यहाँ पर देखे पाच डबल क्रूशेट स्कीप करना है और छेटे को उपर इस तरह से देखें जाइन करना है देखे इस तरह से एंपर उसी पर और चार डबल क्रूशेट डालेंगे या पर हम टोटल 9 ौडबल क्रूशेट डालेंगे देखे इस तरह से देखें नेक्स जहापर हमने तीन चैन डाले थे वहाँ पर इस तरह से जोईन करेंगे देखें नेक्स जहापर हमने 10 चैन डाले थे उसके उपर हम क्या करेंगे अब साथ डबल क्रूशेट डालेंगे देखे इस तरह से हम क्या करेंगे साथ डबल क्रूशेट डालेंगे उसके बाद क्या करेंगे एक चैन लेंगे देखे और जो डिजाइन में हमने तीन चैन लिए थे उसमें इस तरह से देखें जोइन करेंगे और और एक चैन लेंगे उसके बार उसे में और साथ डबल कुरिशेट डालेंगे देखें इस तरह से एक दो तीन चार पान छे साथ देखें इस तरह से और जहाँ पर तीन चैन है वहाँ पर इस तरह से जोइन करेंगे देखें इस तरह से हमारी डिजाइन एक दूजे में इस तरह से फस लिया है देखें इस तरह से हम पूरी बट्टी जोइंड करेंगे देखिए इस तरह से मैं इस बट्टी में पूरी डिजाइन को इस तरह से जोइंड कर लिया है अब देख सकते हैं अब हम क्या करेंगे एक कलर का दागा लेंगे देखे इस तरह से और जो हापर हमने तीन चेन डाले थे वहापर इस तरह से जोइन करेंगे जोइन करने के बाद क्या करेंगे चार चेन डालेंगे देखे तीन चेन में सामरा पाई लाडबल क्रोशिया उसके बाद एक चेन एक गाप के लिए उसके बाद क्या करेंगे एक डबल क्रोशिया स्किप करेंगे और नेक्स के उपर एक डबल क्रोशिया उसके बाद एक chain, एक double crochet skip करेंगे, next के उपर देखिए इस तरह से, एक double crochet, उसके बाद एक chain, एक double crochet skip करेंगे, देखिए इस तरह से, next के उपर एक double crochet, देखिए इस तरह से, उसके बाद एक chain, टेकिनेक्स के उपर इस तरह से एक डबल क्रोशेट यहाँ पर हम अब चैन ने डालेंगे यहाँ पर हम क्या करेंगे सिंगल क्रोशेट डालके एडिजाइन बून देगे यहाँ तक एडिजाइन हमने बून लिए है अब हम क्या करेंगे जहाँ पर जो दो पंक़्डे को हमने जोईंट किया है वहाँ पर दीकि इस तरह से दाग्य को डालेंगे और यहाँ पर single crochet बनाएंगे देखिए इस तरह से अब हम यहाँ पर chain नहीं लेंगे सीधा इस तरह से देखिए एक double crochet बनाएंगे उसके बाद क्या करेंगे एक chain लेंगे एक double crochet को skip करेंगे और next के उपर एक double crochet अब वही process हम repeat करेंगे देखिए इस तरह से इस तरह से हर एक double crochet के उपर एक double crochet, एक chain next एक double crochet हम skip करेंगे यही process पर repeat करते करते हम क्या करेंगे इस पूरी पट्टी को बून लेंगे देखिए इस तरह से हम क्या करेंगे यहाँ पर जो बीच में gap है वहाँ पर इस तरह से single crochet से join करेंगे देखिए इस तरह से यह design हम पूरी बना कर तायार करेंगे देखिए देखिए इस तरह से हम यहाँ last तक आये है अब हम क्या करेंगे देखिए इस तरह से single crochet के उपर एक single crochet डालेंगे उसके बाद एक chain डालेंगे एक single crochet skip करेंगे देखिए इस तरह से देखिए इस तरह से एक single crochet के उपर एक single crochet उसके बाद एक chain एक single crochet skip करेंगे देखिए इस तरह से इस design को हम बून देखिए इस तरह से और last में जब पंकुडी खतम होंगी वापर हम क्या करेंगे देखिए इस तरह से single crochet से बून देखिए इस तरह से इस डिजाइन को हम पूरी तरह से दोनों सेट से बूंद लेंगे देखे हमने उपर की सेट से बूंदा उसी तरह से नीचे की सेट से हम ये डिजाइन बूंद लेंगे देखे इस तरह से ये आमरे डिजाइन दोनों सेट से बूंद कर तैयार हो गई है देखे इस तरह से ये डिजाइन आमरे तैयार हो गई है देखे इस तरह से फ्लावर के से बनाना है इसका लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी इसका मैने अलेकसा वीडियो बनाया है देखे वो वीडियो देखकर आप फूल बूंद लेंगे देखिए अब इसे हम जॉइन करेंगे देखिए इस तरह से फुल को लेंगे उसके उपर इस तरह से तागे से इस तरह से देखिए धागा बान लेंगे अच्छे से उसके बाद क्या करेंगे इसमें हम अपने मन पसंद जितने साइट के चाहिए इतने मूती डालेंगे देखि अपने हिसाब से लगा सकते हैं कम जादा देखे इस तरह से पंखुड़े के बीच में इस तरह से हम क्या करेंगे जोइन करेंगे अब इसी इस तरह से जोइन करेंगे ताकि आप अपने दागा यहाँ पर दिखेगा नहीं देखे इस तरह से इसको हम इस तरह से पैक करेंगे देखिए आप अपने हिसाब से इस मोती को कम ज्यादा कर सकते हैं देखिए इस तरह से दागे को कट करेंगे देखिए हमारा दागा देखेगा नहीं देखिए इस तरह से आप अपने हिसाब से कम ज्यादा मोती करके यहाँ पर इस तरह से लटकर लगा सकते हैं देखिए इस तरह से देखी इस तरह से मैंने इस लेटकन को लगाया है आप अपने इस तरह से यहाँ पर लगा सकते हैं कम ज़्यादा करके देखी इस तरह से मैंने इस तरह से मोती लगा कर आपको दिखाया है अपको जिस तरह से मोती लगाना है आप लगा सकते हैं देखिए और अपने मन पसंद के आप इसके पट्टी बना कर उसे जाइंट कर सकते नहीं तो वैसे ही रख सकते हैं देखिए इस तरह से हमारा तोरण बनके तयार हो गया है यह तोरुन आपको कैसे लगा यह मुझे कमेंट करके बताएगा वीडियो अच्छ लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और इसी नई वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू